कि अग्वाइज मैं अमरेंद्रियादों एक बार फिर से अपने यूटूब चैनल स्टेडी मंडी पर आप सब का स्वागत करता हूं तो फिर से सिल्सला को आगे बलाने के लिए एक बार फिर हाजिर हो चुके हैं नंबर सिस्टम पढ़ रहे थे नंबर सिस्टम में एकाई का अंक आपको हम पढ़ा रहे थे पार्ट 1, पार्ट 2 आपको हमने करार रखा है, अगर आप चैनल पढ़ना हैं तो पार्ट 1 और पार्ट 2 जरूर आप देखें, आज ये पार्ट 3 होगा तो चलिए सिल्सला को सुरुआत करते हैं, उमीदे कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने घरों में सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे बिलोब नो करते हुए सिल्सला को स्टार्ट करते हैं, इकाई यंग में आपको हम पढ़ा दिये थे कि बाद जब फ्रेक्टोरियल की आये तो वहाँ पर आपको जुको कैसे समझना है, कैसे आपका जो है इकाई यंग को आपको निकालते हैं, यह हमने आपको समझा रखा थ अब हम आगे बढ़ते हैं जी समालिक जी कि आपको हम बताया थे कि आप से गर कहा जाए कि यह आपका 46 मूने 542 मूने यह आपका 49, ऐसे आपका एक नमबर हमने लिख दिया थे, और इसका आप से पूछा जाए कि का UD बतावे, U का मतलब यूनिट, D मतलब डेजिट, तो आ यहां से क्यावल आप क्या लेंगे 6, यहां से क्यावल आप क्या लेंगे 2, और यहां से क्यावल क्या लेंगे 6, और साइन की एक ओर्डिंग आप काम करेंगे, यह आपको हमने बताया था, तो चुकि गुणा है तो आप सबको गुणा कर देंगे, इकाई अंक आप आसानी स से निकाली जिए यहां से लेकिन क्या होगा जिसे यहां पर तो आपको तीनों नंबर अलग अलग है लेकिन क्या यह हमेशा जरूरी यह तो बिलकूर नहीं हो सकता है कि आपको तीनों नंबर आपका स्थेम ही हो जाए जैसे यह आपको हो सकता है कि आपको हर बार यह 542 ही आए देख लिए आप पर यह तीनों नमबर अलग अलग है लेकिन ऐसा भी तो पूर्सिबल है ना कि आपको तीनों बार आपको पांट सब्यालिस हो और इसका आप से पूछा जाए कि आप यूडी बतावें मतलब कि इकाई यंग बतावें ठीक है तो आप सिंपल आप क्या कर रहे हो कि जब यहां पर अलग अलग नमबर था तो आपने क्या कि नमबर से कोई मतलब नहीं रखा कि वह लिकायंक लिया उसी परकास यहां पर अलग अलग नमबर हो चाहिए तो नमबर हो उससे तो कोई मतलब है नहीं बलाने का प्रोसेस तो हो ही रहेगा कि भाई आपको इस प पार जब नंबर सेम होगा, तो इस नंबर का जो होगा उतों सेम ही रहेगा, अब ही बार बार रिपिड करेगा, पर लबंगी सब गूणा में है, तो इस सब कुश्क पिए करने हैं कि आपको गूणा करना होगा, ठीक है, और एक बात आप जानते हैं, कि अगर e के power 2 रहे तो इसका मतलब होता है एक उने ए मतलब दोबर एक के पॉट टीन रहे है उसका मतलब होता है एक के पॉर यह लिया रहे है इसका मतलब एक कितना बार गुस्था तो है तो हम आप को यह समझना चाहाँ आपसे इसका यहां पूछार MRA यह सटेको सकते हैं में 552 के होल पाउट थेरे को ऐसे बोल सकते है कि आपसे आप से कहा जाता कि हम का इंइ ना तो जब आप निकालते हैं तो यह आज यह तो से में आजब आप मिंसको हाल के हैं तो यह आया है तो क्या इसको जो है दो के पावर आपका 3 नहीं आएगा दो के ivra चो ऊब यह हुआ कि जब आप इसको भी हब करेंगे टो चुप्षी यह और यह दो यह ने कि दौट टो आग है तो जहब इस गाल करेंगे तो यह पर देखिये 542 के बजय केवल आ रहा है। क्या या रहा है। व पूरे नम्बर से आपके मतलब नहीं रखना है। कि यानि या यहां पर यह का सकते हैं। की आप से अवर कहा जाये कि A B C D कोई number है इसका पाउन आपंका जो है P Q R A से और इसका U D निकालना है U D मतलब की कहाई कांक निकालना है तो आपको केवल करना क्या है नहीं पूरे है वहाफ यहां पर रहेगा तो पावर आपका PQRS है तो आपका PQRS हो जाएगा को समझ हाया तो हम आपको बस एकदम छोटी सी बास सम्झाघ्रिए लगी बहुती चाम की बात है हम आपको इतना बास सम्झाना चाह रहे हैं कि माल यह आप से कहा जाए कि यहां पर आपको जहें 4 5 6 7 8 9 ऐसे नुम्ब लिख दिया गया इसका पाउड है 3 2 4 5 ऐसे कर दिया गया और इसका आप से पूछा जाए कि यूडी बतावें तो सवाल अप देखें अगर आपको तरीका नहीं पता है तो आपको डर्ने कि आवन सक्टा नहीं है बसın से आपको हमने क्या वता है क्या ष air कोशीज की कि आप जो है यह पूरा नंबर देख रहे हैं इस पूरे नंबर से आपको कोई ले देना नहीं है यहां पर मतलब वाल किस्सा है तो इस Sikayg स्कायंख कितना नो यानिकि इस पूर्य सवाल में जो है मेन आपका जो चीज या पकी काम चीज है ठेक है आपके काम का सा आम हैं और आपको यह गूठ horizon किसी काम का है नहीं कि वह आपको आम खा कि गूठ horizon देना है तो वहीमें यहां पर Plat vou है 9 ले लेंगे आप पावर आपका 3, 2, 4 पाच हो जाएगा यानकी सवाल वस इतना सा है 9 के पावर 3,245 का इकायं क्या होगा इसमें और इसमें कोई अंतर नहीं है तो बस आपको हमने अभी प्रोसेस समझाने की कुशिस किये कि जब आपका पावर वाली बात आजाए यानकी वैसी संख्याओं का आपको इकायंक निकालाओं जिसमें पावर की बात होने लगे तो वहाँ पर आप क्या करेंगे कि जो बेस होगा नीचे वाले को बेस बोलते हैं जो यह दिख रहा है इससे क्या करते हैं हम लोगे बेस करते हैं और उपर वाले को क्या करते हैं तो पावर तो बेस जो होगा बेस का जो इकायंक होगा उसी को लेना है जो पावर रहे वो पावर यहां पर चढ़ा देना है एकदम छोटी सी बात आपको हमने समझाने की कोशिश की है उमीद है आप समझ पा रहे होगे चलिए सीलतला को आगे बढ़ाते हैं और अब जो है इसमें हम आगे बढ़ने जा रहे हैं चीजों को समझ न आएं आप न समझ पा रहे हो ठीक है तो अब हमनों चलते हैं आगे कि भाई जो पावर वाली सेंख्याओं का इक निकालना हो तो आप कैसे निकालोगे कैसे आपर हल करोगे ठीक है तो देखिएगा समझे गौर कीजिएगा जिस्तमाली चीएं यहां पर हम हेडिंग लिए दे रहे हैं आपको पावर वाली सेंख्याओं का यूडी निकालना यूडी निकालना मतलब की का यहां के निकालना ठीक है तो इसको हमनों तीन पाइट में बाट कर पढ़ेंगे जो पाइट होगा वो तीन पाइट होगा यह पाइट वन पाइट वन पाइट वन होगा वो जिरू एक पाँच और छे के लिए होगा जिरू एक पाँच और छे के लिए इसका जो पाइट वन होगा वो चार और नौ के लिए होगा पाट 2 किसके लिए होगा 4 और 9 के लिए होगा पाट 3 किसके लिए होगा तो 2, 3, 7 और ये 8 के लिए होगा अब ऐसा क्यों होगा भई तो ऐसा इसलिए होगा कि आप कोई भी नमबर लिखते हैं कोई भी नमबर हो वो 10 डीजिस से बना है बत्ब कि 10 अंको से बना होता है उदस कौन-कौन होते हैं तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 इन ही 10 अंको से आपको कोई भी नंबर बनती है या फिर बनता है अब अगर आप इन ही पर अगर थोड़ा सा ध्यान दे दें तो कोई भी नंबर हो जिसका इकाई अंक निकालना हो आपासान और 6 को रखा है ऐसा क्यों रखा है कि भाई देखो यहाँ पर ऐसा हमने इसलिए रखा है कि जैसा नेचर 0 का होता है वैसा ही नेचर 1 का होता है और वैसा ही नेचर 5 का होता है और वैसा ही नेचर 6 का होता है इस वज़ा से हमने पार्ट 1 में 0, 1, 5 और 6 को एक साथ रखा है इ आईसा इसलिए क्योंकि जो चार का नीशर होता है लगभब वैसे ही कुछ वैसे ही नेशर आपको 9 का भी होता है और जो बच्छे खुचे 2,3,7 ,8 हैं इनका नेशर लगभग लभग एक जैसा होता है तो जिनका नीचर एक दूसरे से मिलता है उनको हमने एक साथ रहकर की समझाने की कोशिश की है और जब एक साथ रखा गया है तो टोटल आपको तीन पार्ट बने बाल समझ रहे हैं यानि कि आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि हमारे देश में जो आपको अगर दिखा जाए तो पॉपुलर जो पार्टी है उसमें आपको एक तो बीजेपी हो गई एक कॉंग्रेस हो गई और एक आपको आप मतलब कि आम आदमी पार्टी हो गई तो उसमें से कुछ लोग ऐसे होंगे जो कॉंग्रेस के विचार धाया से परभावित होते हैं तो वो लोग कॉंग्रेस को सपर्ट करते हैं और कुछ लोग का आम आदमी पार्टी के विचार धाया से परभावित होते हैं तो वह आम आदमी पार्टी को सपर्ट करते हैं तो कुछ वही बात यहां पर भी है जीरो एक पांच और छे इनका विचार एक दूसरे से मिलता है इसलिए हमने इनको एक अलग समुह में रखा गया है तो उम्मीद करते हैं इस बात को आप समझ पाए होंगे तो अब हम लोग समात करते हैं कि भाई पार्ट वन जिसमें 0156 आता है उसमें क्या वात है जब इनकी बात हूँ तो हम लोग सवाल को कैसे बनाएंगे इस चीज को हम लोग देखने जा रहा है ठीक है समझेगा यहां पर आपको हम पार्ट वन पार्ट वन समझाने की कोसिस कर हैं पार्ट वन में हम लोग किसके बार में दिखेंगे तो 015 और यह 6 यानिकि जो पार्ट वन में चीज़ें आप सीखेंगे वह 015 और 6 पर लाग होगा ठीक है समझेग और किजिएग जैसे हम नहीं यहां पर एक नंबर लिखा दो तीन चार पांच ऐसे और पावर में निकलेंगे तो नीचे वाले को बेस बोलते हैं उपर वाले को पार बोलते हैं तो बेस में जो नंबर है उस पूरे नंबर्स मतलब नहीं होता है हमको बेस के किवल इकायंग से मतलब होता है तो बेस का इकायंग है क्या तो पांच तो जब आप इसका इकायंग निकालेंगे तो इसमें आपके काम का चीज़ क्या है तो पांच और पार में क्या है तो निनानवे इसका मतलब यह हुआ कि इसका इकायंग निक करना एक के पाउर तीन मतलब क्या तो एक को तीन बार गुणा करना यह नहीं होता है तो उसी परकास यह पांच के पाउन निनानवे का मतलब क्या हो गया तो पांच को आप जो है निनानवे बार कितना बार निनानवे बार गुणा करेंगे ठेके पांच को कितना बार गुणा हैं तक कि आपको समझाने में सहोलियत हो यह 99 बार होगा गुड़ा करेंगे तो 5 25 होगा आप 25 में आपको एकाई का अंक्या आएगा पांच कैसे गुड़ा करते हैं पार्ट वन में हम सिखाया है अगर आप चैनल पर नहीं है तो उसको आप जरूर देखिए 5 25 25 में का अंक्या आएगा पांच याने कि आप पांच को कितना भी बार्णुना किजिये जो नंबर आएगा जो नंबर आएगा उसका इकाई कितना आएगा पांच आने वाला है जैसे आपको कुड़ेशना हम संख्या थोड़े ही निकालना है हमको स्र interpret का कि निकालना क्या ही का यौकी और डिका इकांग कि इतना है आप अक्क child what about about 15 přिर 25 क्षुए का यंक पाच फिर 25 25 pan कि और फिर 25 पच्छांग और यहां पर इकांग किया पाच चाहिए हमको पूरा नमबर नहीं चाहिए हमको केवल इकायंग चाहिए ठीक है उसी परकार से जैसे आप समगी कहा है कि इसका आप इकायंग निकाली है तो इसका मतलब यह होगा कि इस पूरे नमबर से तो हमको मतलब है इस पूरे नमबर से मतलब नहीं है हमको तो केवल आम खाना कहा है मोजदि को फेक दिना तो किसको चुनेंगे 5 भूलेंगे याब के जो आप 5 को लीजेगा आप कि 1022 से से बात है और कि 5 पाँ!」 और क मतलब पांच को गूना करना है और कि गूना कर लीजे नंबर तो बहुत बड़ बाइए गे लेकिन हम तो हमने बस यह समझाने कुछिस किया है कि जब बेस का इकायंग 5 हो आप पावर देखो यहाँ पर नियानवे है तो भी इकायंग 5 आया है तो भी इकायंग 5 आया है तो भी इकायंग 5 आया है तो इसका मतलब यह हुआ कि जब base का 1 का यंग 5 हो power कुछई भी रहे power आपका कुछई भी रहे 1 का यंग हमेशा क्या आएगा तो 5 ही आएगा इकाईग क्या आने वाला है तो 5 ही आने वाला है इस बात को आपको ध्यान में रखना है और यह केवल 5 में लागू नहीं होगा जैसा नेचर पांच का वी तो हम समझाएं कि जो एक विचार धारा की लोग हैं उनको हमने एक साथ किया है तो जैसा नेचर पांच का तो चुकि पांच के समुव में एक है जिरो है छे है तो कहीं न कहीं जैसा नेचर 5 का है वैसा ही नेचर 1 का भी होगा तो ही समुभ में वो है वैसा ही नेचर 0 का भी होगा और वैसा ही नेचर 6 का भी होगा तक कुल मिलाकर कहने का मतलब यह हुआ कि भाई मेरे अगर आपको अगर आपको ऐसी संख्या का इकायंग निकालना हो इसका power दिया हो और उसका base का बेसका 1 जीरो है अब power कुछ भी रहे जब आप इक आउनक निकालेंगे बेसका इक आउनक क्या जी जीरो है धेकिनो यह परिजिरो है power कुछ भी रहे तो 1 आएगा जीरो आएगा इसी परकाल से अगर आपको पाउवली संख्या का 1 काउएंग निकालना है और उसका बेस का 1 काउएंग 5 हो तो पावर कुछ भी रहे इकाउझ के आने वाला है तो 5 ही आने वाला है हाग के बाते हाजम हो रहें इसी परकाल से आपका बेस का इकायंग 6 हो अप आप कुछ भी रहे तो इकायंग क्या आने वला है छे ही आने वला तो आपको सारी बात समझ में आ जाएंगी तो वह सिंपल सी बात है कि जिरो हो तो जिरो आएगा एक हो तो एक आएगा पांच हो तो पांच आएगा छे हो तो छे आएगा अब देखिए भाई यहां पर सवाल हम बताने जा रहे हैं कोश्चन कोश्चन बताने जा रहे हैं कि भाई आपकी एक eadam में कोश्चन जो बनते हैं वह यहां से कैसे बन जाता हैं ऑर यहां कुश्चन होता कि 3 4 5 6 7 8 और इच्छे है आप पावर में जो है 9 2 3 4 ठीक है तो हम इतनी वड़ी संख्या देखकर घबला जाते नहीं अगर आप पहर चुके हैं अभी अभी आपको समझा दिये कि वह आपको नंबर कितने बड़ी दियों से मतलब है नहीं हमको जो है बेस का ज का सिंबर स्वाल है और आपको हमने अभी बताया कि जो बात 6 पर आ जाए तो पावर कुछ भी हो इतना है तो क्या हुआ कुछ भी रहे आपको एकायं क्या आएगा तो 6 ही आएगा यंकि सवाल के इंसर क्या आएगा 6 आएगा उमीदे बाती समझ ही आ रही होंगी अच्छी लग रहा है तो वीडियो को share करें, share आप जरूर करेंगे, जिससे कि हमको एक motivation मिले का, और अगली वीडियो इससे भी अलग motivation के साथ, इससे भी अलग energy के साथ आपको हम बनाएंगे, जिससे कि आपको बेनफिट हो, ठेकें, तो आप comment जरूर करें, वीडियो आपको अच्छा अब तक के पहुंचे अब देखें अगले कोश्चन की तरफ आते हैं जैसे कोश्चन आता कि ऐसे यह आपका कोश्चन है इसका पावर जो है तेन, चार, पांच, छे, आठ हम ने डाल दी यहाँ पर तो भाई इस पूरे नमबर से हमको मतलब है नहीं हमको क्या देखना है तो जीरू अगले के जीरू आगे जीरू आगे तो यह पावर आप कुछ भी रहे इका यह आएगा क्य जिरुवाएगा उमीदे बाती हजम हो रही होंगी समझा रही होंगी ऐसी ही अगले सवाल लेते हैं आपका कोश्चन यह है कि भाई और यह पाउर जो है तीन से ब्यालिस प्लस आपको जो है आठ चार पाच ही यह आपको एक हे और पाउर में जो है नौँ से चो बालिस है इसका इकायंग आपको निकालना इसका इकायंग निकालना है तो कैसे हम निकालेंगे तो देखो बहुत यह उप करेंगे यहांपर ईनटू होता तो एनटू करते माइनस होता है तो माइनस करते हैं मतलब कि जो sign होगा वो आप sign के according काम कर देंगे आप देखो वह यहाँ पर base में 345 है तो आपको हमने सिखा रखा है कि वह इस 345 है कोई मतलब नहीं है केवल आपको काम का चीज के है 5 और अभी आपको part 1 हमने समझाया part 1 हमने समझाया कि पांच की बात आ जाए तो आपको पावर दिखना है पावर कुछ भी हो उसरे कोई मतलब नहीं है इकायंक आएगा कि आप 5 इसी परकास जब आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर एक है तो पावर अब कुछ भी हो तो इकायंक आएगा एक आएगा अभी आपको रूल हम पहला बताया थे और part 1 बताया थे तो इसमें आपको बीच में पलस है तो पलस फिर 5 है कितना होग छे आएगा तीस तरीके से इस कोश्चन का इकायंक आएगा छे आएगा तो उमीद है आपको पाती समझ में आए हों कि तो आज बस इतना है फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाय बाय टेक के अपना ख्याल दखें